नमस्ते बच्चों, आज की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे ओ की मात्रा। ये देखिए, ऐसी होती है ओ की मात्रा जो किसी भी वर्ण के, किसी भी वर्ण के एक साइड में लगती है, एक सीधी ख, एक सीधी रेखा और ऊपर मात्रा। ये है ओ की मात्रा। ओ बोलते वक्त हमारे होंठ जो है वो आपस में गोल हो जाते हैं और अंग्रेजी के ओ आकार के हो जाते हैं। आप बोल के देखिए मेरे साथ, ओ। तो हुए ना अपने होंठ गोल। फिर से बोलेंगे एक बार, ओ। जैसे ये क्या लिखा हुआ है, त। त के पास ओ की मात्रा और प। शब्द क्या लिखा हुआ है, तोप। क्या शब्द लिखा हुआ है, तोप। त के पास ओ की मात्रा लगी तो तो प, तोप। इसके बाद ये देखिए, ये किसका चित्र है, घ। घ के पास ओ की मात्रा घोड़ा। क्या लिखा हुआ है, घोड़ा, घोड़ा। इसके बाद देखिए ये क्या है, म। म के पास ओ की मात्रा लगी तो मो और र, मोर। क्या लिखा हुआ है, मोर। इसके बाद देखिए ये क्या है जो हम सर्दियों में पहनते हैं, शादी ब्याह में पहनते हैं, क। क के पास ओ की मात्रा कोट, कोट। क्या लिखा हुआ है, कोट, कोट। अभी मेरे साथ साथ दोहरा रहे ना। आगे देखिए ये है स के पास ओ की मात्रा और ना, शब्द बना सो ना। क्या शब्द बना, सो ना, जिसे गोल्ड भी कहते हैं अपन, सो ना। इसके बाद ये देखिए खूब सारे लोग इकट्ठे हुए तो लोग, ल, ल के पास ओ की मात्रा लो ग। क्या शब्द है ये, लो ग, लोग। क्या है, लोग। इसके बाद देखिए इसको तो आप पहचानते हैं ना, लाल लाल चोंच, हरा हरा शरीर, वो क्या है, तोता। त के पास ओ की मात्रा लगी तो तोता, तोता। अब यहाँ देखिए कुछ ओ की मात्रा के और शब्द हमें यहाँ पे दिए गए हैं। जैसे ये देखिए यो गा सन, योगासन। क्या लिखा हुआ है? योगासन। और यहाँ पे देखिए, यहाँ क्या लिखा हुआ है? मोटी। क्या लिखा हुआ है? मोटी। और ये देखिए यहाँ पे मोर। ऐसे ही हम लिख सकते हैं और शब्द, जैसे ये क्या है? तोता ही है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं त के पास ओ की मात्रा तो ता, तोता। और ये क्या है? कोयल, कोयल। क्या लिखा हुआ है? कोयल। और ये देखिए, ये किसका चित्र है? झोंपड़ी। तो झ, झ के पास ओ की मात्रा पड़ी, झोंपड़ी। क्या है? झोंपड़ी। इसके बाद देखिए, ये कुछ और त ओ की मात्रा के शब्द दिए गए हैं, आप मेरे साथ साथ इनको पढ़ना। पहला शब्द क्या लिया हुआ है? त, त के पास ओ की मात्रा तो ता। क्या लिखा हुआ है? तो ता। इसके बाद घ, घ के पास ओ की मात्रा ओड़ा, घोड़ा। क्या लिखा हुआ है? घोड़ा। इसके बाद नीचे देखिए ड, ड के पास ओ की मात्रा, तो क्या शब्द बना? डोर। क्या शब्द बना ये? डोर, डोर। इसके बाद अगला देखिए म, म के पास ओ की मात्रा लगी तो मो और टा, मोटा। क्या शब्द लिखा हुआ है ये? मोटा। इसके बाद में ये देखिए झोला। क्या शब्द लिखा हुआ है? झोला। झ के पास ओ की मात्रा झोला। ये देखिए स, स के पास ओ की मात्रा सो च, सोच। ड के पास ओ की मात्रा और सा, डोसा। क्या शब्द लिखा हुआ है? डोसा। फिर थ, थ के पास ओ की मात्रा ओड़ा, थोड़ा। फिर ये आगे दोना। क्या शब्द लिखा हुआ? The, the के पास ओ की मात्रा और ना, दोना। फिर म, म के पास ओ की मात्रा मोर, मोर। क्या शब्द लिखा हुआ है? मोर, मोर। इसी प्रकार अगला देखिए, ब के पास ओ की मात्रा बो ना, बोना। क्या शब्द लिखा हुआ है? बोना। इसके बाद देखिए क के पास ओ की मात्रा कोट, कोट।
कोट, कोट। इसके बाद नीचे देखिए, ग के पास ओ की मात्रा गोटा, गोटा, गोटा। इसके बाद इसके नीचे देखिए, मोती। म के पास ओ की मात्रा मो, त के पास ई की मात्रा ती, मोती। नीचे देखिए, गोभी। ग के पास ओ की मात्रा, भ के पास ई की मात्रा, गोभी। इसके बाद अगला देखिए, गोपी। ग के पास ओ की मात्रा, प के पास ई की मात्रा, गोपी। छोला। छ के पास ओ की मात्रा और ला, छोला। तोप। अगला शब्द क्या लिखा हुआ है? तोप। इसके बाद मोच, फिर रोड। अगला शब्द क्या लिखा हुआ है? अंतिम शब्द रोड। र के पास ओ की मात्रा और रोड। इसके आगे देखिए, कुछ शब्द हमारे को ऐसे मिलान करके बताए गए हैं जो कि ओ की मात्रा के ही हैं। जैसे भ, भ के पास ओ की मात्रा लगी तो भो ज न, शब्द बना भोजन। क्या शब्द बना? भोजन। इसके बाद देखिए अगला शब्द म, म के पास ओ की मात्रा ट र, मोटर। क्या शब्द बना ये? मोटर। इसके बाद क, क के पास ओ की मात्रा य ल, कोयल। क्या शब्द बना? कोयल। स म, म के पास ओ की मात्रा और सा, शब्द बना समोसा, समोसा। क ट, ट के पास ओ की मात्रा और री, शब्द बना कटोरी। क्या शब्द बना? कटोरी। फिर प, प के पास ओ की मात्रा ट और ली, पोटली, पोटली। अब इसी प्रकार आगे देखिए, इसमें सही शब्द पे हमें गोला लगाना है। तो सही शब्द क्या है? सही शब्द पे हमें गोला लगाना है। <clears throat> आप लगाएंगे ना मेरे साथ? चलिए, ये खोटा, गोटा और मोटा। तो ये क्या है? क्या है ये?
मोटा। तो सही शब्द क्या है? मोटा। तो इस पर हम गोला कर दें। अभी अगला देखिए, तोता, चूहा, खरगोश। इसमें से क्या है? कौन सा जानवर है ये? खरगोश। तो हम खरगोश पे गोला लगा देते हैं। आगे देखिए, ये किसका चित्र है? जोकर, मोटर, बोतल। इसमें से सही शब्द क्या है? बोतल। इसके बाद अगला देखिए, मोती, मोटी, लोट। तो ये क्या है? मोती। क्या है ये? मोती। अब आगे देखिए, टोकरी, पोटली, कटोरी। इसमें से सही शब्द क्या है? पोटली। क्या है ये? पोटली। अब आगे देखेंगे, इसमें भी हमें कुछ व्यंजनों पर ओ की मात्रा लगा के उसका उच्चारण करना बताया गया है। जैसे क के पास ओ की मात्रा लगी तो को, ख के पास लगी तो खो, ग के पास लगी तो गो, घ के पास ओ की मात्रा घो, च और ओ की मात्रा चो, छ और ओ की मात्रा छो। अब ये देखिए, इसमें हमें पहला शब्द दिया गया है म, म के पास ओ की मात्रा और र, शब्द बना मोर। अब इसके आगे ये शब्द हमें दिए गए हैं, इन पे मात्रा नहीं लगी हुई है, तो हमें ओ की मात्रा लगा के इन शब्द को पूरा करना है। जैसे घड़ा, और ये चित्र घड़े का नहीं है ना, ये किसका चित्र है? घोड़ा। तो हमने घ के पास ओ की मात्रा लगाई, शब्द बना घोड़ा। अब इसके नीचे देखिए र, र के पास ओ की मात्रा लगी तो रोटी। क्या शब्द बना? रोटी। इसी प्रकार ट, ट के पास हमने ओ की मात्रा लगाई तो टोपी। क्या शब्द बना? टोपी। अब अगला चित्र देखिए, समसा। अब ये समसा का चित्र नहीं है, तो समोसा है। तो हम क्या करेंगे, म के पास ओ की मात्रा लगाएंगे तो शब्द बनेगा समोसा। क्या शब्द बनेगा? समोसा। अब ये देखिए, ये भी पहले वाले आप वापस दोहरान करेंगे। को, खो, गो, घो, चो और छो।
और ये देखिए, इसमें भी हमें ओ की मात्रा वाले शब्द लगाकर इन शब्दों को पूर्ण करना है। जैसे ये क्या है? कौन है ये? मोची। क्या है? मोची। ये देखिए, ये क्या है? लोमड़ी। क्या है ये? लोमड़ी। इसके बाद देखिए, ये खिड़की नहीं है, ये है झरोखा। क्या शब्द है? झरोखा। पोटली, प और ओ की मात्रा पोटली। और ये अगला शब्द देखिए, रोटी, र र के पास ओ की मात्रा रोटी। अब ये हमारी पाठ्य पुस्तक के शब्द हैं, इनको भी एक बार दोहरान कर लेते हैं। पहला शब्द है कोट, घोड़ा, तोता, टोकरी, ढोलक, कोयल, खरगोश, अखरोट, टेलीफोन। तो आपको भी अब इन शब्दों को पढ़ना है और स्लेट पर लिखकर इसको, इन शब्दों को, ओ की मात्रा को बोलने और लिखने का अभ्यास करना है। धन्यवाद।